2024 की तैयारी कौन किस पर भारी, NDA PDA में कौन जादा ताकतवर, 48 घंटे बाद यहां होगा सक्ति पदर से विपक्ष को लगा बड़ा जटका, ओम प्रकास राजबर ने भी बदला पाला, NDA में मारी अंट्री, अमिश्चा बोले UP में मजबूती मिलेगी जिराग और माजी के बाद, अब ओम प्रकास राजबर भी हुए NDA में शामिल, ग्रिह मंत्री, अमिश्चा ने खुद की आयलान, भारत में बढ़ गया सियासी गमासान दोस्तों, 2024 के चुनाओं के लिए मोधी वर्सेज आल की लडाई तेज हो गई है, NDA और विपक्ष की PDA एक जुट होकर एक दूसरे को टकर देने में जुट गई है, 18 जुलाई को दिल्ली में NDA की बैठक है, लोग सबा चुनाओं 2024 यानी अगले साल होने है, देश में होने बैठक 17 और 18 जुलाई को बैंगलोरू में होने वाली है, 17 जुलाई को विपक्ष के नेता बैंगलोरू में रात्री भोच करेंगे, तो वहीं 18 जुलाई को एक साथ बैठकर BJP विरोधी रणनीती तै करेंगे, और उसी दिन दिल्ली में NDA भी अपने सहीयोगियों को एक विपक्ष का आत्म विश्वास डगमगा गया, दरसल यूपी में सुहेल देव भारती समाज पार्टी यानि सुभासपा के प्रमुक ओम प्रकास राजभर एक बार फिर एंडिये में शामिल हो गये हैं, उन्होंने सनिवार को दिल्ली में केंदरी ग्री मंत्री अमिश्चा से मुलाकात की थी, उसके बाद उनका गडबंधन में शामिल होने का एलान किया गया है, अमिश्चा ने ट्वीट करकर कहा कि ओम प्रकास राजभर से दिल्ली में भेट हुई, और उन्होंने परधान मंत्री नरेंदर मोदी की नेतरित वाली एंडिये गडबंधन में आने क पल मिलेगा, वहीं अन्डिये में आने के बाद राजभर ने कहा कि हम पियम मोदी की सोच को आगे बढ़ाएंगे, राजभर के पाला बदलने पर सियासत भी सुरू हो गई है, विपक्ष के नेताओं की होने वाली बैठक में 24 दलों के हिस्सा लेने की बास सामने आ रही है, तो एक-एक पुराने साथियों को लेकर विपक्ष की एक जुटता को देखते हुए, बिजेपी ने अपनी अन्डिये गडबंधन से पार्टियों को जोडने का काम तेज कर दिया है, उत्तर से लेकर दचिड और पूरफ से लेकर पस्चिम तक बिजेपी लगातार पार्ट में हिस्सा लेगी, पार्टि ने बयान जारी करके कहा कि पवन कलियान इस बैठक में शामिल होने के लिए 17 जुलाई को ही दिल्ली पहुंच जाएंगे, इससे एक बात तो साफ हो गई है कि एंडिये के 28 दल तो पीडिये के 24 दलों की दो अलग अलग जगहों पर होने वाली में सियासी सरगर्मी तेज होने वाली है